Now next question क्या है, मेडिकल में पूछा हुआ है, two bodies with kinetic energy in the ratio of four is to one are moving with equal linear momentum, the ratio of their masses is. Masses का रेशियो पूछा हुआ, क्या गिवन है यहाँ पे, काइनेटिक एनर्जी दोनों का रेशियो दिया हुआ, काइनेटिक एनर्जी का रेशियो गिवन है। लेट कर लो kinetic energy one divided by kinetic energy two equal to क्या दिया, फोर इज टू वन, हाँ four is to one given है। अब क्या कहा है कि दोनों का मोमेंटम, दोनों मास दोनों का क्या था, मोमेंटम सेम है, यानी कि P one, P one equal to P two equal to P, let okay given है, दोनों का मास, सॉरी दोनों का मोमेंटम सेम है तो हम लिख सकते हैं ऐसे, बिल्कुल लिख सकते हैं दोनों मास का। अब देखो इस इक्वेशन में हम काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू पुट करने जा रहे हैं, क्या हो जाएगा, मोमेंटम तो सेम है दोनों का, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ, ये वाला इक्वेशन सब चल रहा है, काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, half M one V one square. Suppose कर लिया एक जो हमारा मास है वो एम वन है और वो वी वन की वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ओके। दूसरा वाला मास हमने सपोज कर लिया एम टू और वी टू वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ओके, इक्वल टू क्या दिया, फोर इज टू वन दिया हुआ। अब देखना हाफ, अच्छा यहाँ से ये हाफ को हम कैंसिल आउट कर दें, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। Then M one V one square divided by M two V two square. अब हम क्या करेंगे, इसको एम वन और एम टू वन से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, M two divided by M two, दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल। अब देखो इससे हमें फ़ायदा क्या होगा, फोर इज टू वन, ठीक, ये यहाँ ले लें और ये यहाँ ले लेते हैं, आ, तो एम वन वी वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और डिवाइडेड बाई एम वन, फिर नीचे लिखेंगे, यहाँ पे भी सेम करने जा रहे हैं, एम टू वी टू का होल स्क्वायर और डिवाइडेड बाई एम टू, यहाँ पे फोर इज टू वन, ठीक है। अब ये क्या आपका मोमेंटम है, मोमेंटम इक्वल टू क्या होता है, P one equal to P two equal to P, ये तो गिवन है, M one V one given है, और पी टू का भी वैल्यू क्या होगा, यहाँ से हम एक मिनट, एम वन का value M one V one और पी टू का value M two V two, okay. अब दोनों का वैल्यू क्या सेम है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम पुट कर दें, तो पुट करेंगे तो क्या होगा, P square divided by M one, ये नीचे आ जाएगा और ये वाला ऊपर आ जाएगा, तो हम एम टू यहाँ पे लिख दें और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा पी स्क्वायर, ठीक है। अब दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख देते हैं फोर इज टू वन और M two ratio of M one क्या आएगा, फोर इज टू वन, सेम आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर मेरा करेक्ट कौन सा ऑप्शन है, option number A correct option है, ओके, नोट कर लिया आप लोग।